It's 2023 और सबकी तरह आपने भी कोई ना कोई new year resolution तो लिया ही होगा। पर क्या आपने कभी सोचा है कि new year resolution का इन्वेंशन किसने किया या फिर सबसे पहला new year resolution कब लिया गया था? वेल new year resolution की शुरुआत हुई थी 2000 बीसी में, जब दी Babylonians ने 12 दिनों का उत्सव मनाया था, जिसका नाम था Akitu. ये फ़ार्मिंग सीज़न का स्टार्टिंग पॉइंट होता है, जब फार्मर्स पौधे लगाते थे। किंग्स को क्राउन ऑफ़र किया जाता था, प्रॉमिस किए जाते थे टू पे दी डेप्ट। पर उस समय सबका एक ही कॉमन रेजोल्यूशन हुआ करता था जो कि फार्मर रिलेटेड था, to return the borrowed farm equipment, जो कि सेंस भी बनाता है एग्रीकल्चरल बेस्ड सोसाइटी में। बेबीलोनियन द्वारा न्यू ईयर अडॉप्ट किया गया था एंशिएंट रोमन ट्रेडिशन से। हालाँकि उसका टाइम चेंज हो गया due to the invention of Julian calendar in 46 BC, जो कि जनवरी फ़र्स्ट को न्यू ईयर डिक्लेयर कर दिया गया। जनवरी का नाम two face Roman god Janus के नाम पर रखा गया था, जिनका फॉरवर्डेड फेस इंडिकेट करता है new beginning and backward face indicate करता है reflection our resolution. Romans Janus को गॉड ऑफ़र करते हैं सेक्रीफाइस ऑफ़ प्रोमिसेस आने वाले साल के लिए। ऐसा बोला जाता है कि Janus guardian the temple of peace, जिनके दरवाजे खोले जाते हैं दी वार टाइम पर, it was a place of safety. नई बिगनिंग और नए रेजोल्यूशंस बनाए जाते थे या फिर लिए जाते थे। New year resolution middle ages में भी लिया जाता था। मेडिवल नाइट्स मोर पर हाथ रखकर अपनी वीरता के प्रतिज्ञा लेते थे। पिकॉक वो ईयर के एंड लिया जाता था। ये रेजोल्यूशन उनकी नाइटली वैल्यू को बनाए रखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करता था। ये रेजोल्यूशन सेवनटीन सेंचुरी तक बहुत कॉमन हो गया था कि लोग अपने रेजोल्यूशंस लेने और तोड़ने के विचार में मजा आने लगा था। 1813 के बोस्टन के एक न्यूज़पेपर में new year resolution पहली बार फीचर किया गया था। This was all the history about new year resolution. हालाँकि हम लोग new year resolution लेते हैं तोड़ने के लिए, बट हमने एक new year resolution लिया है to upload more videos for you, जो कि हम नहीं तोड़ेंगे। और हाँ, आपने क्या क्या new year resolution लिया है इस साल के लिए हमें कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें।